तो हेलो गाईस स्वागा थे आप सबका एक ओर वीडियो में फिर आज का यह चो वीडियो है यह हमारे दवेस्ट रणिंग प्लेइर फोर डिफेंस का पार्ट टू वाला वीडियो है ठीक है और अगर आपने पार्ट वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक यहार में description में दे दूँगा आप एक बार जरूर से देख लिजेगा उस वाली वीडियो में हमने intruder, rider और बर्टिनी को cover किया था ठीक है और आज की इस वाली वीडियो में हम explorer और पेटरी चुप वहागर के बारे में बात करेंगे तो यार शुरू करते हैं हम लोग ज्यादा देर नहीं करेंगे ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग explorer के बारे में ठीक है और यार explorer और वहागर को explain करने के लिए मैं सबसे पहले player behavior के बात करूंगा ठीक है तो देखो explorer के पास क्या है explorer के पास पास है ड्रिवल है और clear है यह टीम चीज़ें है ठीक है और साथी साथ passing में देखियागा तो इसके पास safe marking attacking running दोनों है और जैसे कि मैंने पहले भी कहा था और अब भी कह रहा हूं कि जिन प्लेयर के पास यह दो चीज़े होती है वह उनका performance बहुत ही high level का होता है ठीक है और यह जो player explorer वह defense का एक बहुत ही अच्छा player है और जब आप नया-nया score match open करते हैं तो उस time आपको 4-4-2 का formation मिलता है और defense में आपको आप देखेगा हमें सापको explorer दिया रहता है ठीक है तो यार यह एक तरह से अगर मैं कहूं तो defense के रूप में score match ने खुदी इसको appoint क्या हुआ है और अगर इसका profile चेक करें तो लिखा हुआ है adventurous but disciplined can play in any role asked of him ठीक है अब बात करते हैं इसके statics के बारे में तो यार इसके पास speed है ठीक है और यह जो player है यह basically speed के मामले में ही जाना जाता है और पूरे score match के अंदर जिनने भी player आते है यह explorer जो है explorer का speed तीसरे नमबर पर आता है ठीक है पहले नमबर पर speed stir दूसरे नमबर पर intruder और तीसरे नमबर पर explorer आता है और बाकी इसके पास response भी है height है strength है और power और skill थोड़ा कम है ठीक है अब आगे बढ़ते हम लोग और बात करते हैं वोयागर पेट्रीजियों के बारे में पास है dribble है clear है और passing में देखियागा तो safe marking attacking running दोनों चीजिए है इसके पास ठीक है यह प्लेयर behavior जो है वो explorer और वयागर का एकदम सेम ही है और profile में लिखा हुआ है this player can change the game ठीक है यह player कभी भी game को change कर सकता है ऐसा लिखा हुआ है और statics की बात करें तो इसका जो speed है इसका जो speed है और power है यह दोनों चीजे भी explorer के same to same ही चलता है तो यह upgraded version होने का फाइदा क्या है upgraded version होने का फाइदा बहुत फाइदा दिया गया है पेट्रीजियों के response यह चार चीजे जो है ना वो explorer से इसका पेट्रीजियों का जादा है यह चार चीजों के बारे में भॉयागर को upgrade किया गया है ठीक है और अगर बात करें आपको explorer को लेना चाहिए अपने टीम में या फिर भॉयागर को देखो या no doubt अगर आपके अपास भॉयागर है पेट बात मिकता देना चाहिए ठीक है क्योंकि यह upgraded version explorer का और यह बहुत ही better performance कता है उसकी तुलना में अब सुनिये हमने इन दो वीडियो में पांच defensive player को यह cover किया है intruder वर्टिनी राइडर explorer और पेट्रीजियों ठीक है तो बात आती है कि इन पांचों में से आप पांच का performance best होता है ठीक है तो देखो आर अगर अगर जो पांच प्लेयर मैंने बताया यह यह पांच आपके team में हैं तो मैं कहूंगा आप अपने team के defense में हमेशा rider और petriejo इन दो player को cover करो ठीक है इन दो player को अपने defense में रखो यह दोनो player बहुत ही बहुत ही बहुतर performance करके देंगे आपको defense level पे और अगर आपके पास rider नहीं है बर्टिनी है तो उस इस्तिती में आप बर्टिनी को भी ले सकते हो ठीक है और अगर आपके पास ये तीनों सुपर प्लेयर नहीं है ना पेटरीजियों है ना बटिनी है ना राइडर है ये तीनों आपके पास नहीं है तो आप इंट्रूडर और explorer इन player को आप अपने defense में रखिये ये लोग आपको regular player होने के नाते आपको better performance करके देंगे defense level में सब्सक्राइब गाईस ये था आज का हमारा वीडियो उम्मिद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और हाँ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना